बॉलीवुड एक्टर इरफान खान के निधन की खबर से लोग अभी उभरे भी नहीं थे कि बॉलीवुड एक्टर ऋषि कुमार ने भी इस दुनिया को अलविदा कह दिया। अमिताभ बच्चन ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ट्वीट कर इस बारे में उन्होंने लिखा, बिग बी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि वो चले गए, rishi kapoor चले गए, मैं खत्म हो गया हूं। बुधवार को एक्टर की तबीयत अचानक ज्यादा खराब हो गई थी, जिसके बाद आनन फानन में उन्हें अस्पताल में एडमिट कराया गया। उनका इलाज मुंबई के एच एन आर रिलायंस हॉस्पिटल में चल रहा था। भाई रणधीर कपूर ने इस खबर को कंफर्म किया था कि rishi kapoor की तबीयत ठीक नहीं है। अब इसी हॉस्पिटल में उन्होंने आखिरी सांस ली। rishi kapoor को सांस लेने में दिक्कत थी। rishi kapoor पिछले साल सितंबर में ही न्यूयॉर्क से लगभग एक साल कैंसर का इलाज करवाने के बाद भारत लौटे थे। उन्हें साल 2018 में पता चला था कि वो कैंसर से पीड़ित हैं। इसके बाद वो अपने इलाज के लिए न्यूयॉर्क गए थे। उनकी आखिरी वक्त में उनकी पत्नी नीतू कपूर उनके साथ रहीं। rishi kapoor के निधन के बाद फिल्म अभिनेता अक्षय कुमार समेत फिल्मी जगत की कई हस्तियों ने उन्हें नमन किया। साथ ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने भी ट्वीट कर उन्हें नमन किया। कपूर खानदान के अभिनेता rishi kapoor नहीं रहे। सड़सठ साल के थे और कैंसर से लंबे समय से जूझ रहे थे। गुरुवार सुबह मुंबई के H N Reliance foundation hospital में उनका निधन हो गया। बता दें कि इससे पहले बुधवार को फिल्म जगत के एक दिग्गज अभिनेता इरफान खान के निधन से बॉलीवुड अभी उभरा भी नहीं था कि rishi kapoor के जाने की खबर के बाद सभी की आंखें नम हैं। 2018 में 27 साल बाद rishi kapoor के साथ 102 not, not out film करने वाले अमिताभ बच्चन ने इस बारे में सबसे पहले ट्वीट किया। बताया जा रहा है कि पिछले गुरुवार से उनकी सेहत खराब थी। उन्हें पहले भर्ती भी कराया गया था, लेकिन 4 घंटे बाद डिस्चार्ज कर दिया गया था। अस्पताल जाने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें स्पेशल पास भी जारी किया था। उनकी मेडिकल रिपोर्ट बीएमसी और हेल्थ डिपार्टमेंट को भी भेजी गई थी। कल रात अचानक उनकी तबीयत ज्यादा खराब हो गई, जिसके बाद उन्हें एच एन रिलायंस फाउंडेशन अस्पताल में भर्ती कराया गया था और आज सुबह उनके निधन की खबर मिलने के बाद ही फिल्म जगत के साथ ही संपूर्ण विश्व में शोक की लहर दौड़ गई है। सिर्फ फिल्मी जगत नहीं, सभी लोगों ने ट्वीट कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। बता दें कि मेरा नाम जोकर से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत बाल कलाकार के रूप में rishi kapoor ने की थी। उसके बाद उनकी super duper hit film Bobby ने सभी के दिल में एक अनोखी छाप छोड़ी। उसके बाद बैक टू बैक अच्छी फ़िल्में देने का सिलसिला जारी रहा। हिट फ़िल्मों के साथ ही कई बार rishi kapoor अपने बयानों को लेकर भी सुर्खियों में रहे हैं। बता दें कि 2018 में rishi kapoor को कैंसर हुआ था। इलाज के लिए वो न्यूयॉर्क गए थे। वहाँ करीब एक साल तक उन्होंने अपने बीमारी का इलाज कराया था। अमेरिका में पूरे वक्त उनकी पत्नी नीतू कपूर उनके साथ थी। बेटा रणबीर कपूर भी कई बार उनसे मिलने न्यूयॉर्क गया था। कुछ दिन पहले rishi kapoor ने एक इंटरव्यू में कहा था कि अब मैं बेहतर महसूस कर रहा हूं और कोई भी काम कर सकता हूं। सोच रहा हूं कि एक्टिंग दोबारा शुरू कर दूं। तो एक, एक समय ऐसा था जहां rishi kapoor ठीक होने के बाद ये कह रहे थे कि एक्टिंग में वो कमबैक कर सकते हैं, लेकिन अचानक उनकी तबीयत कल खराब हो गई और एक दुखद खबर कि उनका निधन हो गया। इससे पहले फरवरी में भी दो बार उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। एक बार जब वे दिल्ली में एक पारिवारिक कार्यक्रम में भाग लेने गए थे तो उन्हें वहां के अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उस समय खुद rishi kapoor ने कहा था कि वे संक्रमण से पीड़ित हैं। मुंबई लौटने के बाद फिर से उन्हें वायरल हुआ, उसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया था, लेकिन जल्दी उनकी छुट्टी हो गई थी। अभी भी उन्हें चेस्ट इन्फेक्शन और सांस लेने में तकलीफ होने के चलते अस्पताल में भर्ती कराया गया था और इसी के चलते उनका आज निधन हो गया।